इस बारे में कल बैठक होगी शाम में, आगे क्या क्या हम लोगों को करना है उसका निर्णय लिया जाएगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका Dtv Bharat में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। बिहार में कोरोना का खतरा मंडरा रहा है, सिर्फ बिहार में ही नहीं, अगर बात करें भारत की तो कोरोना बढ़ते जा रहा है और लेकिन इसको लेकर हमारी बिहार सरकार ने कमर कस ली है, वो पूरी तैयारी में है। इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी अविनाश मौजूद है। अविनाश, आपसे पहला सवाल मेरा यही रहेगा कि नीतीश कुमार बिहार सरकार अब पहली वाली गलती नहीं दोहराने वाला है, इस बार उन्होंने कमर कस ली है, क्योंकि सामने तो यही आ रहा है कि अब निर्णय भी लिया जाएगा। नीतीश कुमार ने यह भी कह दिया है कि अब कल एक अहम निर्णय लिया जा सकता है बैठक के बाद।
अब बिल्कुल देखिए, नीतीश कुमार से आज पत्रकारों ने जब सवाल पूछा, क्योंकि बिहार और देश की स्थितियां जो है वो कोरोना को लेकर बिगड़ती जा रही हैं, कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, इस पर मुख्यमंत्री ने कहा कि फिलहाल स्थितियां कंट्रोल में हैं, लेकिन मंगलवार को एक बैठक की जाएगी और इस बैठक में कई निर्णय लिए जा सकते हैं। देखिए, दरअसल इशारा जो है वो LOCKDOWN की तरफ कहा जा सकता है, पाबंदियां बढ़ सकती हैं क्योंकि स्थितियां धीरे-धीरे खराब हो रही हैं। अचानक से एनएमसीएच के कई डॉक्टर्स, लगभग सतासी डॉक्टर्स बताए जाते हैं जो कोरोना पॉजिटिव हैं, यह आधिकारिक आंकड़ा आ चुका है। और इसके साथ साथ कई और डॉक्टर्स में इस तरीके के लक्षण देखे जा रहे हैं, कई के सैंपल्स लिए गए हैं और अब इन सैंपलों में जो नया एक वेरिएंट आया है उसकी जांच करने के लिए, दरअसल ये जांच दिल्ली में हो रही है तो इसको दिल्ली भेजा जाएगा कि ओमिक्रॉन का ये मतलब वर्जन है या नहीं है, इसको लेकर तो देखिए चिंता जाहिर सी बात है बढ़ी हुई है। और इस बीच एक निर्णय बिहार में ये हुआ कि बिना मास्क के अगर आप बाहर जाएंगे तो आप पर फाइन लगेगा, तो मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। अब पाबंदियां बढ़ सकती हैं। देखिए, नए साल में सरकार की तरफ से गाइडलाइन आई कि सभी पार्क और जू को बंद कर दिया गया ताकि भीड़ भाड़ नहीं आए। और उसके बाद अब जब नीतीश कुमार से ये सवाल पूछा गया कि आखिर क्या स्थिति है और इसको कैसे देखते हैं, तो उन्होंने कहा है कि स्थितियां कंट्रोल में हैं लेकिन पाबंदियां लग सकती हैं। अहम बैठक होगी और अहम बैठक में निर्णय लिए जा सकते हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। स्वास्थ्य मंत्री से भी हमारी दो दिन पहले बातचीत हुई थी, उन्होंने कहा था कि अभी तक स्थितियां बहुत कंट्रोल में है, बहुत ज़्यादा वैसा कुछ नहीं है, लेकिन हाँ केसेस बढ़ रहे हैं, तो इसको लेकर अब बैठक हो सकती है और निर्णय लिए जा सकते हैं। देखिए, आज मुख्यमंत्री ने एक और बड़ी बात कह दी है कि हम लगातार जांच कर रहे थे लेकिन कोरोना के उतने एक्टिव केस या उतने नए मरीज नहीं मिल रहे थे, लेकिन अब मिल रहे हैं तो और जांच बढ़ाएंगे। जब जांच बढ़ेगी सृष्टि, तो जाहिर सी बात है कि कोरोना के और केसेस भी बढ़ेंगे। हमें सतर्क रहने की जरूरत है। देखिए, अभी कुछ देर पहले का जो आंकड़ा आया है, देश का जो आंकड़ा है आज का, वो मैं आपको बता दूं कि नए केसेस की संख्या तैंतीस हजार सात सौ पचास है। आज कुल नए केसेस की संख्या अभी तक तैंतीस हजार सात सौ पचास दर्ज की गई है। और इसके अलावा एक्टिव केस जो देश में अब हो गए हैं वो हैं एक, एक लाख पैंतालीस हजार पाँच सौ बयासी। ये आंकड़ा है जो एक्टिव है। धीरे धीरे ये संख्या बढ़ती जा रही है। हाँ, आपको याद होगा पिछले साल किस तरीके से अचानक से विस्फोट हुआ था और केसेस लगातार दुगने होते चले गए थे और एक्टिव केसेस की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। हालांकि बिहार में अभी तक स्थितियां कंट्रोल में है।
तरीके से मुख्यमंत्री का ये कहना है कि अभी उतनी स्थिति नहीं बिगड़ी है, लेकिन निर्णय लिया जा सकता है। तो कहीं मुख्यमंत्री इशारा तो नहीं कर रहे कि धीरे धीरे सब बंद होगा, एक साथ LOCKDOWN नहीं लग जाएगा?
देखिए, किया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। आ, जिस तरीके से जो स्थितियां उत्पन्न हो रही हैं उसको देखते हुए निर्णय लेना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमने देर कर दी तो बिहार की स्थिति को देखकर समझा जा सकता है। ज़रा मुख्यमंत्री को पूरा सुनिए कि आज आखिर उन्होंने कहा क्या है, उसके बाद फिर थोड़ी सी आपको बताएंगे कि ये बिहार की स्थिति क्या है।
डेट तय हो गया था तो आज हम लोगों ने बिहार में भी इसकी शुरुआत कर दी है और यही आईजीआईएमएस में इसकी शुरुआत हो रही है सब तरह से। और एक सर्वेक्षण भी किया जा चुका है कि 15 साल से 18 साल के बीच में कितने बच्चे बच्चियां हैं, उन सब चीज़ों को लेकर के ये बहुत तेज़ी से हम लोगों के यहाँ ये काम किया जाएगा। अब ये तय हो गया है। और आप तो जानते हैं कि हम लोगों का शुरू से ही 60 साल से अधिक उम्र वाले का 45 से 60 के बीच में, 18 से 45 के बीच में उनका भी टीकाकरण बड़े पैमाने पर किया गया है। और आप
कई जगह पर LOCKDOWN लगाया जा रहा है।
नहीं, इसके बारे में अभी जो हम लोगों का निर्णय है वो 5 तारीख तक पहले से है, तो इसके बारे में कल बैठक होगी शाम में। और हमने कल ही लोगों को कह दिया है कि आप सब जगह की समीक्षा करिए आज, और कल इसके बारे में बैठक करके आगे क्या-क्या हम लोगों को करना है उसका निर्णय लिया जाएगा। तो कल ही जो भी करना है वो कल निर्णय होगा और उसके बारे में घोषणा किया जाएगा। अब वो आगे तो हमने कह दिया है कि भाई आप 7 दिन के लिए अगला, क्योंकि रोज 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 बढ़ रहा है ना, तब एक बार अगर 7 दिन के लिए करिएगा, ज़्यादा लंबा समय करिए तो अभी नहीं कर सकते हैं, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ जाएगा, तो बहुत जल्दी और कुछ करना पड़ेगा। इसलिए कुछ ही समय के लिए भी एक सप्ताह या 5 दिन जो कुछ भी आपको लगे, कल बैठ करके फैसला करना पड़ेगा और फिर जो सब चीज़ पर नज़र रखते हुए और आगे जो कुछ भी करना है किया जाएगा।
तो देखिए सृष्टि, मुख्यमंत्री ने क्या कुछ कहा आपने ये सुना है, और जिस तरीके से स्थितियां हैं, अगर बिहार की बातचीत करें तो अभी कंट्रोल में है। अभी अगर 2 या 3 दिनों में जो नए केसेस सामने आए हैं इनको छोड़ दिया जाए तो इससे पहले संख्या न के बराबर थी। हाँ, कोरोना खत्म नहीं हुआ है, कोरोना है, लेकिन अब ये धीरे-धीरे बढ़ रहा है, ठंड बढ़ रही है, आ, हमें अपना ख्याल रखना बेहद ज़रूरी होगा। इसमें सर्दी होती है, बुखार, मतलब मौसम बदलता है तो एक तो सीजनली भी इस तरीके से लोगों की तबीयत खराब होती रहती है, इसको समझना बेहद ज़रूरी होगा। और अब यहाँ से स्वास्थ्य विभाग का काम और बढ़ जाता है, डॉक्टर्स का काम और बढ़ जाता है कि लोगों को कैसे सुरक्षित रखा जाए, उनके सेहत को कैसे ठीक रखा जाए, और अगर कोरोना बढ़ता है तो उस पर कंट्रोल कैसे किया जाए, ये, ये देखना पड़ता है।
कर्फ्यू भी लग सकता है अविनाश, नाइट कर्फ्यू का कुछ आसार नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना बढ़ रहा है, भले ही उतना स्थिति अभी तक नहीं सामने आया है पिछली बार की तरह, लेकिन अगर देखा जाए तो धीरे-धीरे सब कुछ क्लियर होते जा रहा है। तो क्या वक्त नहीं आ गया है कि नाइट कर्फ्यू भी लग जाना चाहिए?
ये नाइट कर्फ्यू का बहुत बड़ा कोई रोल होता नहीं है, मैं जहां तक समझता हूं। नाइट कर्फ्यू ठीक है लगे, लेकिन नाइट में वैसे लोग निकलते ही कितने हैं, आ, वैसे भी ठंड है और मुझे नहीं लगता है कि आज अभी आप निकलिए 9 बजे रात को या 10 बजे रात को तो पटना में आपको कहीं भी भीड़ मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। लगभग दुकानें 9 बजे तक अभी बंद हो जा रही हैं क्योंकि ठंडी का सीज़न है और मंदी का भी सीज़न इसको कह सकते हैं, क्योंकि अभी ना शादियां चल रही हैं, ना उस तरीके से कोई त्यौहार है, ना कुछ है। ये मौसम जब थोड़ा 14 जनवरी के बाद जब चेंज होगा, जब थोड़ी गर्माहट आएगी मौसम में, ठंडी थोड़ी कम होगी और इसके साथ साथ अब शादियों का सीज़न जो है वो आगे चलेगा तो भीड़ भाड़ आएगी, तब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री की जो आज की बातें हैं वो इस ओर इशारा कर रही हैं कि आने वाले समय में जब बैठक होगी और ये देखा जाएगा कि आने वाले समय में जब भीड़ भाड़ बढ़ेगी, मार्केट में रश होगा, तो इसको कैसे कंट्रोल किया जाए, इस पर कैसे देखा जाए कि कोरोना नहीं बढ़े, ये बहुत महत्वपूर्ण होने जा रहा है। सृष्टि,
तो अब LOCKDOWN का तो बात कर लिया मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने, लेकिन जो बाहर से ट्रेन वगैरह आ रहा है उसको भी तो रोकना जरूरी हो गया अविनाश।
देखिए, कई चीज़ों को रोकना ज़रूरी है, लेकिन कितने चीज़ों को रोका जाए और लोगों को कैसे उनके आम जीवन की दिनचर्या से दूर नहीं किया जाए, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो रोज़ कमाते हैं, रोज़ खाते हैं। इस पर सरकार को इस बार बेहद ज़रूर ज़रूरत होगी ध्यान देने की, अन्यथा होगा क्या कि आप देखिए पिछले 2 सालों से LOCKDOWN होता है, सबसे ज़्यादा मार जिन्होंने नया व्यापार शुरू किया है उनके साथ है, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए रोज़ कमाते हैं, रोज़ खाते हैं, उनके लिए समस्याएं हैं। तो सरकार को इस बार इस बात पर भी विशेष ध्यान देने की ज़रूरत होगी कि आखिर इन लोगों की दिनचर्या कैसे बिल्कुल, क्योंकि देखिए लगातार 2 सालों से लोगों की कमर टूट चुकी है। जिसने नया व्यवसाय शुरू किया था उस वो बहुत कुछ कर नहीं पाया, वो नुकसान में जा रहा है। तो इस पर भी सरकार को सोचना होगा और सोचना ये भी होगा कि लोगों की जान कैसे बचाई जाए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। LOCKDOWN लग सकता है, नहीं लग सकता है, इस पर कहना थोड़ी जल्दीबाजी होगी, लेकिन स्थितियां थोड़ी बिगड़ रही हैं। सृष्टि।
चलिए, तो मुख्यमंत्री ने LOCKDOWN की तरफ इशारा कर दिया है और आपसे भी यही अनुरोध करेंगे कि जब बहुत ज़रूरी काम हो तभी घर से बाहर निकले और मास्क ज़रूर लगाएं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए dtv bharat. धन्यवाद।